अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब लोग? दुआ करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको muradabadi biryani, बिरयानी भी बोलते हैं और पुलाव भी बोलते हैं। चलो किस तरह बनाते हैं अब मैं बताती हूँ आपको। पहले आपने मेरा चैनल लाइक और शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहला आप कर लीजिए। चलिए आइए मेरे किचन में बताऊँ मैं किस तरह बनाया जाता है। ये मटन में भी बनता है और चिकन में भी बनता है। मैं आज आपको मटन की, मटन में बनाना बता रही हूँ आपको। देखो मटन मैंने साफ धो के उसको टुकड़ों में काट के रख लिया है और चार प्याज उसको भी मैं बारीक स्लाइस में काट ली हूँ और टमाटर भी बारीक बारीक चॉप कर ली हूँ और आलू को भी मैंने तल के रख ली हूँ। और इसके अंदर दही, अदरक लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट, ये सारे मसाले और ये सूखे मसाले में है नमक,
एक चम्मच बड़ी सौंफ, एक आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और अक्खा बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और ये गरम मसाला पाउडर और ये काली मिरी पाउडर। और अब हम खड़े मसाले में ले लेंगे हम दो तेज़ पत्ते हैं, एक बादियन का फूल है और दो दालचीनी है और कुछ काली मिरी और कुछ लौंग और हर, हरी इलायची एक तीन से चार। और जो ये लौंग है, ज़ीरा है, बादियन के फूल है, दालचीनी है, काली मिरी है और तेज़ पत्ते हैं।
बॉल में हम मटन ले लेंगे बॉईल करा हुआ, उसके अंदर हम दही ऐड कर लेंगे। इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। देखो हम दो बड़ा चम्मच है, मेरा 500 ग्राम मटन है ना, तो दो चम्मच भर के मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ली हूँ। आप अपने स्वाद के हिसाब से हरी मिर्च ले लीजिए। मैंने हमारे जायके के हिसाब से हरी मिर्च कुटा हुआ डाली हूँ और कोतमीर भी इसको बारीक से चॉप करके मैंने डाल रही हूँ। और जो सूखे मसाले बताई थी दोस्तों मैं, वो सारे सूखे मसाले भी इसी के अंदर ऐड कर लेना है। देखो अब ये खड़ा मसाले जो बताई थी आपको, ये भी सारे उसी के अंदर ऐड कर लेना है। और टमाटर बारीक बारीक चॉप करके रखी थी, ये भी उसी में ऐड कर लेना है। हम सारे बॉयल वाला बटन जो है रखे हुए इसी के अंदर हमको सब ऐड करना है। और हम हाथ की मदद से नींबू का रस पूरा निकाल लेंगे ताकि हमारा बीज एक भी उसके अंदर ना गिरे। और इसको अच्छी तरह से हम इसको मैश कर लेंगे, अच्छे से मसल लेंगे। देखो तारा सारा रस उसके अंदर मटन के अंदर आ रहा है ना, पूरा दही, टमाटर, कोतमीर, हमारा जो खड़े मसाले, सूखे मसाले सब उसके अंदर मिक्स हो गए। उसका रस तो पूरा उसके अंदर आ ही गया है। अब एक तपेली ले लेंगे हम, तपेली को गर्म होने देंगे। तपेली गर्म होने के बाद हम उसके अंदर ऑयल डाल देंगे। ये ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा। देखो कितना चम्मच है, चार चम्मच है।
चार चम्मच हाँ मेरा ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैं ये प्याज डाल रही हूँ। प्याज को मैं अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लूँगी, बरिस्ता बना लूँगी मैं इसको अच्छे से। कितने आप आराम से प्याज हाँ देखो मेरा कितना प्याज आराम से इतना अच्छा गोल्डन ब्राउन और बरिस्ता बन चुका है। इसी तरह आप भी अगर आपको गैस चालू रख के प्याज निकालने का हो रहा है तो आप बंद भी कर सकते हो, ताकि आपको डर लगेगा कि हमारा प्याज और ना जल जाए। तो इस इस स्टेट में आप सारा मसाला जो हमने मिक्स करके रखा था, ये सारा मसाला इसके अंदर डाल के भून लीजिए। तो वो कितना इजी है ना। muradabadi biryani और यह हमारा पुलाव सब बनाने का ये अपने को एक हिसाब से देख लोगे ना आप तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमने क्या डिश बना ली है। खाली लगता है कि नाम से हमारे को कि अरे ये कैसा बनेगा या अल्लाह ये किस तरह बनता होगा। बस सब चीज़ वही वही चीज़ रहती है जो बेसिक जो हम रोज़ यूज़ करते हैं, बस उसका तरीका कुछ ऊपर नीचे होता है, बस उतना ही होता है। अब मसाला भूनने के लिए हम थोड़े टाइम के लिए ढक्कन ढक के रख देंगे। हमारा मसाला दस मिनट के लिए अच्छी तरह से भून चुका है। हमारा मटन भी अच्छे से गल चुका है। हमने आलू को अच्छे से पहले से तल लिया था, अभी हम आधा कुक करेंगे। उसके बाद देखो हमारा आलू भी अभी कुक हो गया, मटन भी कुक हो गया। देख रहे हो ना आप, देखो देखो मैं हाथ से दबा के देखती हूँ। अब अब दोस्तों आलू को हमको सिक्सटी परसेंट ही कुक करना है, ज़्यादा नहीं कुक करना है इसको। अभी जो मटन मैंने बॉईल करके रखी थी उसका जो मैं स्टॉक रखी थी वो स्टॉक मैंने इसके अंदर डाल दी हूँ, ताकि हमारा 500 ग्राम मटन है, 500 ग्राम राइस है, तो उस हिसाब से आप बराबर पानी डाल दीजिए। जैसे कि हमारा 500 ग्राम मटन है, 500 ग्राम चावल है, तो हम सिर्फ चावल का ही उसके अंदर नाप लेंगे। 500 ग्राम हमारा राइस होता है तो हमारे को 500 से डबल डाल, एक लीटर पानी इस पर परफेक्ट बराबर हमारा चावल अच्छे से पक जाएगा। हमारा पानी बॉईल हो चुका है। अब इसके अंदर हम जो धो के भिगो के रखे थे, ये मेरा कोलम चावल है। मैं बासमती राइस नहीं बना रही हूँ क्योंकि बिरयानी के लिए बासमती राइस अच्छा लगता है, लेकिन पुलाव के लिए हमारे को कोलम चावल की ही ज़रूरत पड़ती है, उससे हमारा टेस्ट और बढ़ जाता है कोलम चावल से। इसके लिए मैं कोलम चावल यूज़ कर रही हूँ दोस्तों। अब इसके अंदर मैं पानी बॉईल हो गया, राइस डाल दी हूँ। अब थोड़े टाइम के लिए मैं इसको इसी तरह पकने के लिए दूँगी। अभी मेरे छोटे से छोटा छोटा बबल्स आएगा तो मैं धीमी आंच कर दूँगी इसमें। देखो अभी छोटे छोटे बबल्स आ गए मेरे। इसको मैं देखे मेरा पूरा पौना हिस्सा राइस पक चुका है।
है ना। अभी इसको मैं ढक्कन ढक के थोड़ा और दो मिनट के लिए रख दूँगी धीमी आंच पे। इसी तरह रखना दोस्तों। आप उसके ऊपर कोई भारी वज़न चीज़ रख सकते हो या पानी भर के एक बेसन के अंदर वो भी रख सकते हो, ताकि स्टीम अंदर ही रहे और अच्छे से हमारा पूरा राइस, आलू, जो मटन है, सब सारी चीज़ को स्टीम मिल जाए और हमारा खाना बनके रेडी जल्दी हो जाए। क्योंकि हवा बाहर जाती है तो खाना जल्दी से दम नहीं होता है ना। देखो कितना अच्छे से धुआं आ रहा है चारों बाजू से, दिख रहा है ना दोस्तों। हमारा राइस एकदम से अच्छी तरह कुक हो गया है, हमारा खाना पक के रेडी हो गया। अब इसको मैं थोड़ा सा अलट पलट करके ऊपर देखो, आलू मेरा सिक्सटी परसेंट ही मैंने गलाई गलाई थी ना, देखो पूरी तरह गल गया है। देखो इसी तरह, नहीं तो पूरा गला देते तो हमारे को आलू मिलता ही नहीं था खाने के लिए। हमारा खाना बन के रेडी हो गया मुरादाबाद पुलाव। ये ऊपर से बरिस्ता छिनक दूंगी थोड़ा सा। कितना अच्छा लग रहा है ना इसका जायका, और दो बोलते ना, और चार चांद लगा देता है। अगर बरिस्ता की खुशबू बहुत अच्छी आती है। चलिए आइए खा, हम खाना खाते हैं। किस तरह बना है मेरा muradabadi biryani या पुलाव, जो आप नाम दो। चलो आइए देखिए, आइए मेरे साथ में। चलो मिलती हूँ एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।